आज की क्लास होने वाली है बेस्ड वर्ड्स के ऊपर, जहां पर मैं आपको बताऊंगी कुछ शब्द जो अंग्रेजी में बहुत अच्छे से इस्तेमाल होते हैं और उससे भी ज्यादा जरूरी वो वर्ड्स वाक्य में कैसे इस्तेमाल होते हैं इसके बारे में भी बात करेंगे। क्लास को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना ताकि आगे की आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें, साथ ही आप आसानी से आगे क्लासेस को अटेंड कर पाए। क्लास को शुरू करते हैं। आप अगर अपने हिंदी बोलने वाले वाक्य में कौन, किसने, जो या जिसने जैसे शब्दों का इस्तेमाल हिंदी में ला रहे हैं, हिंदी में प्रयोग कर रहे हैं, तो आप उस पर्टिकुलर वर्ड की अंग्रेजी जान के रखिए, वो होता है हु, और आप इसी को इस्तेमाल करेंगे जब उस पर्टिकुलर वाक्य को आप अंग्रेजी में ट्रांसलेट करेंगे। ठीक है, वाक्य में क्या दिखना चाहिए? कौन, किसने, जो या जिसने। जैसे कौन खाया या कहें किसने खाया, कौन खाया या किसने खाया, कहेंगे who ate, who ate. हमारा, हमारी, हमारे, अगर आप ये यूज कर रहे हैं तो आप our word का यूज करेंगे। Our word का यूज वहां पर होता है जहां पर आप किसी आ, सामान की या किसी सिचुएशन की या किसी पर्टिकुलर किसी एक चीज की बात कर रहे हो बेसिकली, और जो आपका है और आपके साथ साथ आप और भी लोगों का है, ठीक है, तो आप उसमें our word का यूज कर सकते हो। या फिर ये कह सकते हैं हम कि our word जो है वो एक से ज्यादा व्यक्तियों के लिए यूज होता है और उन व्यक्तियों में आप भी होने चाहिए, तो आप आवर का यूज करेंगे। जैसे ये हमारा घर है, this is our house, तो वो घर जो है वो आपके साथ साथ आपके भाई बहन का भी है, आपके मम्मी पापा का भी है, तो इसीलिए our use हुआ, क्योंकि वो सिर्फ आपका नहीं है, आपके साथ और भी लोग हैं जिनका वो घर है, प्लस आप भी उस ग्रुप में शामिल हैं, तो यहां पर हमने आवर शब्द का यूज किया। फिर है कैसे, इस्तेमाल करते हैं शब्द हाउ का, ठीक है, एच ओ डब्ल्यू how इसको पढ़ते हैं कैसे, जब आप पूछना चाह रहे हैं, आपका सवाल है कैसे, और ये तरीका पूछता है ना, कैसे हुआ, कैसे गए थे वहां, कैसे पहुंचे हम वहां, है ना। तो तरीका जब आप पूछते हैं किसी भी चीज का, माध्यम पूछते हैं बेसिकली, तो आप how word का यूज करते हैं। जैसे आपका स्वास्थ्य कैसा है, आप कहेंगे how is your health, क्या कहेंगे? How is your health. अब सोच के बताओ कि इसका जवाब क्या होगा। या तो आपका हेल्थ अच्छा होगा, या तो आपका हेल्थ बुरा होगा, या तो आपका हेल्थ ठीक ठाक होगा, जो कि मैक्सिमम केसेस में होता है, है ना। हमसे कभी कोई पूछता है कि और बताओ कैसा है तबीयत, तो हम कभी ये नहीं बोलते कि हाँ अरे बहुत बढ़िया है, कभी नहीं बोलते। हम हमेशा बोलते हैं हाँ ठीक ही है, है ना। मुझे नहीं पता क्यों हम लोग ऐसा बोलते हैं, बट अगर अच्छा है तो बोलो ना भाई कि अच्छा है, बढ़िया है, है ना। तो हाउ ऐसी जगहों पर यूज होता है।
उनका, उनकी, उनके, देयर वर्ड का यूज करते हैं। T H E I R there, English में दो देयर होते हैं, एक में आई लगता है, एक में ई लगता है, ठीक इसी जगह पर ई आर ई है ना, मतलब आर के बाद एक और ई लग जाता है तो वो देयर हो जाता है। और ये देर है, देयर है, ठीक है, ये देयर है जिसका मतलब होता है जब आप किसी और व्यक्ति विशेष की किसी चीज के बारे में बात कर रहे हैं और चीज के बारे में सिर्फ बात नहीं कर रहे हैं बल्कि आप ये कह रहे हैं कि वो चीज जो है वो उन्हीं की है, उनकी चीज के बारे में आप बात कर रहे हैं। जैसे ये उनका बैग है, कहेंगे दिस इज देयर बैग, ये उनका बैग है, दिस इज देयर बैग। और एक और देयर जो मैंने कहा T H E R E वाला देयर, वो जो है वो जगह को सूचित करता है, जगह के बारे में बात करता है। जैसे देयर इज माई बैग, मेरा बैग वहां है, देयर इज माई बैग, ठीक है। चलो फिर है रास्ता, जिसके लिए अंग्रेजी में दो शब्द हैं, एक है पाथ, दूसरा है वे। जाहिर सी बात है दो शब्द हैं, दोनों का मतलब रास्ता होता है, तो दोनों में से आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हो डिपेंडिंग ऑन वाक्य, क्योंकि वाक्य ही आपको वो मैसेज देता है कि आपको अपने वाक्य में, आपको अपने इंग्लिश के ट्रांसलेशन में वे का इस्तेमाल करना है या पाथ का इस्तेमाल करना है, ठीक है। जैसे इस रास्ते पर चले, गो ऑन दिस पाथ, क्या कहेंगे, गो ऑन दिस पाथ, ठीक है। अब अगला शब्द है हमारे पास पुट, जिसका मतलब होता है डालना, रखना या लगाना, तीनों ही के जगह पर यह यूज हो जाता है। इसे वहां रखो, पुट इट देयर, पुट ये वाला देयर की मैं बात कर रही थी, ठीक है, पुट इट देयर, इसे वहां रखो, पुट इट देयर। फिर है वेरी, जिसके जगह पर इस्तेमाल, जो इस्तेमाल होता है बहुत के जगह पर, और बहुत हमें पता है कहां पर यूज होता है, राइट। बहुत हम तब इस्तेमाल करते हैं जब किसी चीज की अति हो रही हो, है ना, जोर डालने के लिए, कोई सिचुएशन एक्सप्लेन कर रहे हैं, कोई चीज एक्सप्लेन कर रहे हैं, उसमें थोड़ा सा अगर हमें ऐसा इमोशन दिखाना होता है कि हाँ बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा, तो बहुत का यूज करते हैं। जैसे बहुत सुंदर है, बहुत बकवास है, बहुत टेस्टी है, है ना। आप चाहे तो सिर्फ कह सकते हैं सुंदर है, चाहे तो कह सकते हैं टेस्टी है, चाहे तो कह सकते हैं बकवास है। लेकिन जब आप उसमें कुछ एक और ऐड करना चाहते हैं, जब आप अपनी फीलिंग को आप स्ट्रांगली दिखाना चाहते हैं कि सिर्फ सुंदरता की बात नहीं हो रही, बहुत सुंदर की बात हो रही है, तो हम बहुत वर्ड का यूज करते हैं, राइट। तो अंग्रेजी में वेरी का यूज करेंगे। जैसे वह बहुत व्यस्त है, नॉर्मल बिजी नहीं है, बहुत बिजी है, तो शी इज वेरी बिजी। इसका इस्तेमाल भी अंग्रेजी में वेरी वर्ड का यूज भी सेम उसी तरीके से, मतलब एम्फेसाइज करने के लिए, किसी चीज को जोर डालने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। फिर है कुछ, जिसका इस्तेमाल करते हैं फ्यू करते हैं इसके जगह पर इस्तेमाल। कुछ के जगह पर हम अंग्रेजी में फ्यू वर्ड का यूज करते हैं, याद रखिएगा फ्यू का इस्तेमाल जो है वो हमेशा काउंट की जाने वाली चीजों के साथ कर सकते हैं। जैसे आप कलम काउंट कर सकते हैं, आप जो है आप बिस्किट्स काउंट कर सकते हैं, कटोरी काउंट कर सकते हैं। तो ऐसी कोई चीज जिसको काउंट कर सकते हैं नंबर्स में 1 2 3 4 5 6, आप उसके साथ फ्यू का यूज करेंगे। ठीक है, मेरे पास कुछ पेन है, आई हैव फ्यू पेन्स। तो मैं अगर आपसे पूछूं बताओ ना कितने पेन है, आपने कहा आई हैव फ्यू पेन्स, मैंने कहा अरे नहीं एग्जैक्टली बताओ कितने पेन है, तो आप कहोगे ना गिन करके कि हाँ मेरे पास तो 25 पेन है, गिन लिया ना 25 है, तो फ्यू का यूज करेंगे यहाँ पर। ठीक है, अब है आगे, आगामी या अगला, इस्तेमाल करते हैं नेक्स्ट का। ठीक है, जैसे फिर मिलते हैं सी यू नेक्स्ट टाइम, फिर मिलते हैं सी यू नेक्स्ट टाइम, या कहे अगली बार मिलते हैं सी यू नेक्स्ट टाइम, आगे मिलते हैं सी यू नेक्स्ट टाइम। ठीक है, वहीं पर रास्ता पाथ वाला तो मैंने करा दिया आपको। चलो रेस्ट या रिलैक्स, इस्तेमाल करते हैं शब्द आराम का। किसका इस्तेमाल करते हैं? आराम। आराम की जगह पर रेस्ट या रिलैक्स, इन दोनों में से कोई भी आप यूज कर सकते हैं। जैसे आराम करो, टेक रेस्ट, टेक रेस्ट, है ना। या फिर कोई सिचुएशन ऐसी हो जाती है ना जब थोड़ा कोई हाइपर हो जाता है, कहते हैं अरे रिलैक्स करो, रिलैक्स करो, है ना। तो ये आराम की ही बात यहाँ पर होती है। क्लियर? देन इस्तेमाल दो शब्दों की जगह पर हो सकता है, एक तब और एक तो, है ना। मैं तब घर पर था, I was at home then, यहाँ पर ये समय को सूचित कर रहा है। ठीक है, कि अरे तब की बात करो, तब तो मैं घर पर था, I was at home then. ठीक है, फिर वहीं पर है तो, तो का इस्तेमाल जो है वो कंडीशन लगाने के लिए यूज होता है। ऐसा हो गया तो, तो तुम क्या करोगे, है ना, ये वाली सिचुएशन में कंडीशन नहीं, पॉज लगाने के लिए यूज करते हैं। प्रत्येक या एक दूसरे को इस्तेमाल करते हैं शब्द ईच का। जैसे हम एक दूसरे को जानते हैं, वी नो ईच अदर। पूछना या मांगना इस्तेमाल करते हैं शब्द आस्क का। उससे पूछो या उससे मांगो, कहेंगे आस्क हिम। क्या कहेंगे? आस्क हिम। अब या अभी इस्तेमाल करते हैं शब्द नाउ का। जैसे वह अभी घर पर है, he is at home right now. यहां तक कि इस्तेमाल करते हैं शब्द इवन का, यहां तक कि उसने पूछा भी नहीं, he did not even ask. ये जो बेयर मिनिमम क्राइटेरिया होता है वो भी जब फुलफिल नहीं होता है किसी सिचुएशन में तो इवन वर्ड का यूज करके उसको एक्सप्लेन करते हैं। ठीक है, चलो लिए या के लिए इस्तेमाल करते हैं शब्द फॉर का। हम दौरे के लिए जा रहे हैं, we are going for tour. से इस्तेमाल करते हैं शब्द फ्रॉम का, मैं क्लास से वापस आ गया, I came back from class. के अंदर या में इस्तेमाल करते हैं शब्द इनटू का। कार के अंदर बैठ जाओ, गेट इनटू द कार, ये तब यूज करते हैं जब आपके आसपास का माहौल बदल रहा हो। आप एक जगह पे है, आपका माहौल बदल के दूसरी जगह पर चले गए तो आप इनटू का यूज करेंगे वहां पर। पास, पास में या के पास नियर वर्ड का यूज होता है। खुले तार के पास न जाएं, डोंट गो टू Don't go near to open wire. ऊपर से, से ऊपर, के ऊपर या अति या समाप्त, इन सारे के जगह पर आप ओवर वर्ड का यूज कर सकते हैं। जैसे वो पचास से ऊपर होगा, ही मस्ट बी ओवर फिफ्टी। खेल समाप्त हुआ, द गेम इज ओवर, ठीक है। या फिर तुम बहुत ज्यादा अति कर रहे हो, यू आर डूइंग ओवर, है ना, ये यूज करते हैं। सम इस्तेमाल करते हैं कुछ का, हमने कुछ सेब खाए, वी एट सम एप्पल्स। साथ या के साथ विथ का यूज करते हैं, हम आपके साथ हैं, वी आर विथ यू। जब या कब इस्तेमाल करते हैं शब्द व्हेन का, ये हमेशा टाइम के बारे में बात करता है, चाहे सवाल में इस्तेमाल हो चाहे नॉन सवाल में इस्तेमाल हो। जैसे आपने इसे कब खरीदा, व्हेन डिड यू बाय इट। क्या इस्तेमाल करते हैं शब्द व्हाट का, तुम क्या कर रहे हो, व्हाट आर यू डूइंग, ये हमेशा इंफॉर्मेशन निकलवाने के काम आता है। थे इस्तेमाल करते हैं उसकी जगह पर वर का। वर का ये कंडीशन है कि ये हमेशा यू वी दे के साथ यूज होता है। जैसे हम लोग सही थे, वी वर राइट, आप सही थे, यू वर राइट, हम लोग सही थे, वी वर राइट, वे लोग सही थे, दे वर राइट। तो तीन के साथ, यू वी और दे के साथ, ठीक है। साथ या के साथ विथ का यूज करते हैं, जैसे हम आपके साथ हैं, वी आर विथ यू। अंदर या भीतर इस्तेमाल करते हैं शब्द विद इन का, मैं घंटे के भीतर आ रहा हूं, I am coming within an hour. यहां पर समय सीमा जहां पर बांध दी जाती है, लोअर लिमिट और अपर लिमिट दोनों, तो उसके अंदर अगर कोई काम करना है तो विद इन वर्ड का यूज करेंगे, ठीक है। जबकि या जब इस्तेमाल करते हैं शब्द वाइल का, जब मैं बोल रहा हूं तो शांत रहो, be quiet while I am speaking, ठीक है। के सिवाय या को छोड़कर इस्तेमाल करते हैं शब्द एक्सेप्ट का, ये वहां पर इस्तेमाल होता है जहां पर आप दो चीजों की बात कर रहे होते हो और एक चीज को छोड़ करके बात कर रहे होते हो, ठीक है। जैसे उसके सिवाय सभी ने परीक्षा दी, मान लो बीस बच्चे हैं, बीस बच्चे में से उन्नीस बच्चों ने एग्जाम दिया, एक को छोड़कर। अब वो मान लो अगले दिन आपसे मिलता है तो आप क्या कहोगे कि तुमको छोड़कर बाकी सब एग्जाम दिया था, कहेंगे ना, तो तुमको छोड़कर, राइट। तो जिसको छोड़ करके बात करते हैं, जिसको छोड़ रहे हैं और बाकी सबको, उन दोनों को आपस में संबंध कैसे बिठाएंगे, एक्सेप्ट वर्ड का यूज करके, ठीक है। उसके सिवाय सभी ने परीक्षा पास की, everyone passed the exam except him. तो जिसको छोड़ रहे हैं वो एक्सेप्ट के बाद लगता है। यहाँ पर हिम को छोड़ रहे थे, मान लो यहाँ पर रोहन होता, ठीक है, मैंने कहा रोहन के सिवाय सभी ने परीक्षा पास की, तो कहते हैं everyone passed the exam except Rohan. Clear? तो एक्सेप्ट के बाद कौन सा वर्ड लगेगा, जिसको छोड़ रहे हैं। क्लियर हो गई बात? एक्सेप्ट देखो पता है ये ना याद हो जाता है सबको, लेकिन इस्तेमाल में दिक्कत आती है, अच्छे अच्छे लोगों को इस्तेमाल में दिक्कत आती है। दिक्कत यही आती है कि एक्सेप्ट के पहले लगाएं कि बाद लगाएं। बस ये वाला ट्रिक याद रखोगे, एक्सेप्ट यूज करने में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। क्लियर हुई बात? चलिए, तो ये थी आज की क्लास जहां पर हमने कुछ शब्दों को सीखा, उससे ज्यादा जरूरी उनका मतलब और उनका इस्तेमाल होता है हमेशा, तो इस्तेमाल भी हमने आज की क्लास में सीखा। क्लास कैसे लगी कमेंट करके मुझे जरूर बताना। क्लास अच्छी लगी है क्लास को लाइक और शेयर कर देना। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। ये वाले कोर्सेज जैसे स्पोकन इंग्लिश की, इंग्लिश राइटिंग की, ग्रामर की, इंग्लिश रीडिंग की और ये ई बुक्स जो हैं वो सब कुछ हमारी ऐप Sanreeti English Academy पर अवेलेबल है। ये ऐप आपको मिलती है गूगल प्ले स्टोर पर, वहीं पर इसको जाके डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए। फिर आपको कोई दिक्कत अगर हो इस ऐप, फिर रजिस्टर करना है, नाम नंबर ईमेल आईडी डाल करके आसानी से हो जाएगा। फ्री कोर्स भी है ऐप में, पेड कोर्स भी है, दोनों में से कोई भी कर सकते हो। कोई दिक्कत होती है तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके संपर्क करना कि मुझे कोर्स लेने में दिक्कत हो रही है या मुझे ये वाली गाइडिंग चाहिए, ये सारी चीजें इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा ई बुक्स हमारी इस वेबसाइट पर अवेलेबल है। देखो बच्चे, ई बुक का मतलब होता है पीडीएफ वाली किताबें, तो आप किसी की भी किताब लो, ई बुक अगर ले रहे हो तो उसको डाउनलोड जरूर कर लिया करो। इसके अलावा व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल हमारा जरूर ज्वाइन करके रखें। तो मान लो किसी दिन यूट्यूब पर क्लास नहीं अटेंड कर पाए तो ग्रुप में ज्वाइन रहोगे तो अगले दिन जो है वो क्लास आपको सीधे आपके मोबाइल पर मिल जाएगी और इसके साथ ही आप क्लासेस को देख पाएंगे। और मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Sanreeti English Academy.